Hello everyone, welcome to Star IQ. Star IQ के वीडियो प्लेटफॉर्म पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आइए हम लोग शुरुआत करते हैं आज 7 जुलाई 2023 के Haryana Current Affair. आप सभी को राधे राधे। और कल आपसे एक सवाल किया था, उसका सही जवाब क्या होगा कि फल और आम मेला हाल ही में किस जिले में आयोजित किए गए। तो आप सवाल का सही जो जवाब आपने दिया था, एक तो पंचकुला है और एक कुरुक्षेत्र है। हालांकि कुरुक्षेत्र इस ऑप्शन में है नहीं, पर पंचकुला और कुरुक्षेत्र यहाँ पे फल और आम मेला अभी हाल ही में चल रहे हैं। एक्चुअली फल मेला तो चल ही रहा है, उसके कुछ फ़ोटोज़ तो अभी मैं आज के सेशन में भी लेके आया हूँ। हाँ, ये बताना चाहता हूँ क्लास को स्टार्ट करने से पहले, अगर आप HSSC CET Mains की तैयारी कर रहे हैं ग्रुप 56 और 57 के लिए या कॉमन ग्रुप के लिए, तो आपके लिए Star IQ application पे क्रैश कोर्स अवेलेबल है। केवल पाँच सौ रुपये का है आपका, एक महीने के अंदर आपका ये कोर्स आप लोग इसको ले सकते हैं। सुपर इंपॉर्टेंट है, आपको निराशा बिल्कुल हासिल नहीं होगी। और इसके अलावा अगर आप लोग ग्यारह सौ एम सी क्यू लेना चाहते हैं तो वो भी ले सकते हैं। ग्रुप डी का भी बैच अवेलेबल है एप्लीकेशन पे, उसको भी आप लोग देख सकते हैं। आगामी 9 जुलाई को किस जिले के सेक्टर 5 में देशभक्ति विषय पर राहगिरी कार्यक्रम का आयोजन किया जा रहा है? तो राहगिरी कार्यक्रम का आयोजन किया जा रहा है ये गुरुग्राम में, पंचकुला में, हिसार में या कैथल में। तो राहगिरी कार्यक्रम का आयोजन किया जा रहा है पंचकुला में। पहले तो मैं ये क्लियर कर देना चाहता हूँ कि जो राहगिरी कार्यक्रम क्या है, थोड़े दिन पहले करनाल में भी हुआ था, तुमने ये करंट अफेयर पढ़ा होगा। इससे क्या होता है कि लोगों के अंदर, समाज के अंदर एक अच्छी भावना जाती है, सारे लोग आपस में मिलते हैं, इंटीग्रेट होते हैं, जोश की भावना आती है, पॉजिटिव पॉजिटिविटी आती है, सारे एक साथ मिलके कोई कैंपेन चलाते हैं, पर्यावरण से रिलेटेड मुद्दे पे बात करते हैं, सामाजिक भाईचारे की बात करते हैं। इसके लिए ये ऐसे ऐसे राहगिरी कार्यक्रम आयोजित किए जाते हैं। जस्ट लाइक इस बार देशभक्ति का इस बार का थीम रखा है या ये एक मेन पॉइंट रखा है, और इसी देशभक्ति के थीम पे भी अपने देश के लिए प्यार करना, अपने देश की साफ सफाई, देश की सत्ता के लिए भ्रष्टाचार वगैरह, इन सभी चीज़ों पे मेन पॉइंट पे ये राहगिरी कार्यक्रम इस बार होने जा रहा है। पंचकुला को आने वाले 9 जुलाई को होने वाला है। तो 9 जुलाई को होने वाला है, मुख्यमंत्री जिसकी अध्यक्षता करने वाले हैं। इसका उद्देश्य बस इतना ही है कि राष्ट्रीय गौरव और एकता की भावना को थोड़ा बढ़ाना। और इस इवेंट की टेक टैगलाइन जो है ना वो क्या रखी गई है, रंग दे बसंती, इस बार इसकी टैगलाइन रखी गई है। तो ऐसे कार्यक्रम ज़रूरी होते हैं समाज के लिए, पॉजिटिविटी देने के लिए, समाज में एक अच्छा दिशा निर्देश देने के लिए ये ऐसे कार्यक्रम बहुत ज़रूरी होते हैं। वरना समाज में आपको वैसे भी पता है कि बहुत सारी नेगेटिविटी आजकल फैली हुई है, अभी आपके आगे वो घटना चली रही है। बाकी मैं तो चाहूँगा कि उस घटना के बारे में अब आप जिक्र करना आ, कम ही कर दें तो ज़्यादा ठीक है, क्योंकि इससे कुछ और इफ़ेक्ट तो पड़े ना पड़े, लेकिन आपकी लाइफ में ज़रूर इफ़ेक्ट पड़ेगा। क्योंकि अगर आप लड़की हैं और अगर आप मैरिड हैं तो फ़िलहाल के लिए यूँ समझिएगा कि आपके पति और आपकी सासू माँ का निशाना आपके ऊपर सीधा सीधा है। ये बात झुठलाई नहीं जा सकती है, क्योंकि लोगों को गलत चीज़ें बहुत जल्दी समझ में आती है। आप चाहे सही हैं चाहे गलत है, अगर आप पढ़ रही हैं तो तो सबसे पहले आपके ऊपर निशाना ज़रूर आएगा, और ना सही तो तंज ही कस दिया जाएगा। और तंज तो बहुत बुरे होते हैं, आप समझते हैं ना कि जो तीर है या तलवार है, इनके घाव आसानी से भर सकते हैं, लेकिन ये जो तंजों के घाव होते हैं, जो टोंट के घाव होते हैं ना, ये काफ़ी अंदर तक बैठ जाते हैं और इनको भरना बहुत बहुत मुश्किल हो जाता है। अच्छा, ये पंचकुला के अंदर राहगिरी कार्यक्रम हो रहा है, ये तो ठीक है हमारा, तो इसका उद्देश्य भी मैंने बता दिया कि ये क्यों हो रहा है, ये तो चलो ठीक है। हरियाणा का जो पंचकुला जिला है ना, इसको आप लोग एक बात और के लिए याद कर सकते हो कि हरियाणा का ये वो डिस्ट्रिक्ट बन गया है जिसको आप लोग मेट्रोपॉलिटन डेवलपमेंट एरिया के नाम से जानोगे। हरियाणा का तीसरा मेट्रोपॉलिटन डेवलपमेंट एरिया है ये। पहला कौन सा था सर? पहला हरियाणा का था गुरुग्राम, गुरुग्राम। दूसरा कौन सा था सर? दूसरा इसी के ही पास में है जिसका नाम है फरीदाबाद, ठीक है। और तीसरा कौन सा है सर? तीसरा बना है ये पंचकुला। अच्छा सर, चौथा भी है क्या कोई? हाँ, चौथा अभी हाल ही में बना है जिसका नाम क्या है? सोनीपत है। अच्छा, यही चारों हरियाणा की पुलिस कमिश्नरी भी है। कैक्टस गार्डन अगर आपसे कोई पूछ ले तो आप पंचकुला बताना है। शिवालिक क्षेत्र आपसे पूछ लिया जाए जिसकी सबसे ऊंची चोटी आप लोगों को मोरनी के अंदर करोहो दिखाई देती है, तो वो भी आपसे पूछा जा सकता है। गिद्ध संरक्षण एवं प्रजनन केंद्र आपसे पूछ लिया जाए तो भी आप लोगों को जो है ना वो पंचकुला बताना है, इस बात को भी आप याद रखना। हरियाणा के अंदर मक्का जो है ना, मक्का मक्का अगर आपसे पूछ लिया जाए कहाँ होता है तो मक्का भी बहुत अच्छे हद तक उत्पादित पंचकुला जिले के अंदर ही होता है। बहुत ज़्यादा यहाँ की जनसंख्या नहीं है, बल्कि सबसे कम जनसंख्या के रूप में ही जाना जाता है। मक्के के अलावा एक अलसी तुमने सुनी होगी, अलसी, अलसी भी हरियाणा में पंचकुला के अंदर ही होती है। ये सवाल आपसे पूछा जा सकता है कहीं ना कहीं, आप लोग ज़रूर इसको याद रखिएगा। अच्छा, हरियाणा के अंदर जो है ना कोई जेल नहीं वाला जिला कौन सा है जिसके अंदर कोई डिस्ट्रिक्ट जेल नहीं है, तो उसमें भी नाम आपका एक आता है, पंचकुला का नाम आता है। हालांकि अकेला पंचकुला नहीं है, इसके मामले में इसमें फतेहाबाद भी नाम आता है, जहाँ पे कोई डिस्ट्रिक्ट जेल जो है ना वो नहीं है अभी के लिए, फिलहाल के लिए नहीं है, भविष्य की तो बात देखो भविष्य में ही है। इसके अलावा आप लोगों को ये भी पता होगा कि हरियाणा के अंदर जो है ना लिच्ची ज़्यादा कहाँ होती है, तो लिच्ची भी आपको याद रखनी होगी, पंचकुला में ही होती है। आम मेला कहाँ लगता है हरियाणा के अंदर, तो आम मेला जो लगता है वो भी पंचकुला के अंदर, यादविंदर गार्डन या पिंजौर गार्डन के अंदर।
तो ये पॉइंट भी आप लोगों को जरूर याद रखने हैं। और ये हरियाणा की मिनी राजधानी भी कहलाता है, इस पॉइंट पे भी आप लोग रहिएगा कि हरियाणा की मिनी राजधानी कौन सी है, तो यही है, छोटा ही है। सबसे कम बिजली कनेक्शन अगर आपसे पूछ लिया जाए हरियाणा में सबसे कम बिजली कनेक्शन जो है ना कौन से जिले के अंदर है, तो भी पंचकुला है। अच्छा सर ज़्यादा पूछ ले तो, ज़्यादा पूछ ले तो आप लोगों को फरीदाबाद कह देना है, लेकिन फिलहाल के लिए कम पूछा जाए तो आप लोगों को यही जिला कहना है, क्योंकि ये छोटा सा जिला है, जनसंख्या कम है, तो आप समझ सकते हैं कि जनसंख्या कम है तो एक प्रकार से ये के अंदर जो है ना आपके कनेक्शन भी है वो भी अपने आप में कम ही हो जाएंगे। अच्छा एक बात और याद रखना, हरियाणा के अंदर ये बौद्ध धर्म वैसे तो ना के बराबर ही है, कम ही है, लेकिन आपसे फिर भी पूछ लिया जाए कि हरियाणा में सबसे ज़्यादा जो है ना बौद्ध या बौद्धिक लोग जो है कहाँ पे रहते हैं, भाई बौद्ध धर्म को मानने वाले लोग ज़्यादा कहाँ पे रहते हैं, तो भी इसका आंसर पंचकुला ही रहेगा। पंचकुला में बौद्धिक धर्म को मानने वाले ज़्यादा लोग हैं, इनका आंकड़ा भी लगभग लगभग एक हज़ार के आसपास है। तो ये पॉइंट भी अपने आप में अच्छा सवाल बन सकता है अगर आपके पेपर में आता है तो, ठीक है। और पंचकुला के अंदर हमारे भारत का सत्रह नंबर का national institute of fashion technology है, उसका भी उद्घाटन हुआ, तो वो करके भी आपका एक सवाल बन सकता है कि national institute of fashion technology है उसका उद्घाटन किया किसने था, ये किया था कपड़ा मंत्री पीयूष गोयल के द्वारा इसका उद्घाटन किया गया था। तो यहाँ से भी सवाल आपके लिए हो सकता है पेपर के अंदर बन जाए, तो इसको भी जरूर याद रखना जी आप लोग। कोई इसके रिजर्व सीट नहीं है। पंचकुला से ही विधायक कौन है वैसे? पंचकुला से विधायक है ज्ञानचंद जी, ज्ञानचंद गुप्ता है, और ये हरियाणा विधानसभा के अभी के लिए स्पीकर भी है। चलिए सर आगे चलते हैं राहगिरी कार्यक्रम से। तो हाल ही में मुख्यमंत्री श्री ने रजिस्ट्री के लिए किस प्रक्रिया को ऑनलाइन किया है? रजिस्ट्री के लिए इंतकाल जो प्रक्रिया होती है ना, इसको ऑनलाइन कर दिया है। ऑप्शन नंबर सी इस सवाल का ठीक है। अब किसी भी संपत्ति या जमीन की रजिस्ट्री के तुरंत बाद है जमीन का म्यूटेशन हो सकेगा, म्यूटेशन यानी कि इंतकाल हो सकेगा, और इंतकाल की जानकारी पोर्टल पे ही होगी और कोई भी बेसिकली जो है ना इसको चेक कर सकेगा, ये याद रखिएगा आप लोग। मतलब ये तुरंत आपकी ज़मीन है आपके नाम हो सकेगी और म्यूटेशन के दस दिनों के अंदर ही आपत्ति दर्ज करवाने पर कोई इंतकाल जो है ना नहीं होगा। कोई आपत्ति नहीं आने पर स्वतः ही अपने आप ही इंतकाल हो जाएगा। अब संपत्तियों के रजिस्ट्रेशन के लिए एसडीएम और डीआरओ भी जो है ना इसके लिए अधिकृत हो सकेंगे। इसके लिए अभी recently automatic generation of mutation in web हेलरीज एक नाम का पोर्टल भी मुख्यमंत्री ने जारी किया है छह जुलाई को। इसके साथ ही यहाँ पे एक और घोषणा की थी मुख्यमंत्री जी ने कि 2017 में एक आंदोलन के दौरान दर्ज किए गए चौवन केस है ना, उनको भी हम लोग वापस ले रहे हैं और 117 एससी वर्ग के लोगों को पुलिस ने जो है ना गिरफ्तार किया था और उस जगह जघन्य अपराध को छोड़कर सरकार वापस जो है ना मुकदमे ले लेगी, जिसका बहुत ही जघन्य अपराध का मतलब होता है किसी का आंख फोड़ दी है, कान काट लिया है, इस प्रकार का कोई अपराध है ना, प्राइवेट पार्ट के साथ में कुछ किया है, तो उनको जघन्य अपराध कहा करते हैं। इनको छोड़ के बाकी अपराधों वाले पर्सन को सरकार इनके मुकदमे वापस ले लेगी। ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट घोषणा है हरियाणा के अंदर, ठीक है।
चलिए सर आगे जाते हैं हम लोग। अगला जो सवाल है कि हरियाणा में विधुरों के लिए कितने रुपए मासिक पेंशन की शुरुआत की गई है। हरियाणा पहला राज्य है जिनकी शादी नहीं हो रखी उनके लिए पेंशन शुरुआत कर दी है। अभी थोड़े दिन पहले इसके बारे में चर्चा हुई थी, अब तो फाइनल मीटिंग में मोहर भी लग गई कि ऐसा होगा। उस दिन तो वैसे यूं समझिएगा जनसंवाद के अंदर इन्होंने कयास लगाए थे, अब तो फाइनल इसकी शुरुआत ही हो गई है समझो। और इस सवाल का जो ठीक आंसर रहेगा, इनको सत्ताईस सौ पचास रुपये बाकी जितनी पेंशन औरों को मिला करती है उतनी ही इनको मिलेगी। और विधुरों के लिए हरियाणा सरकार ने बहुत बड़ी घोषणा की है। 40 से 60 साल की उम्र के विधुर पुरुषों को सत्ताईस सौ पचास रुपये मासिक पेंशन मिलेगी। 3 लाख से कम वार्षिक आय वाले ऐसे सभी लाभार्थियों को ये वार्षिक लाभ मिलेगा। 45 से 60 साल के आयु अविवाहित पुरुष जो है ना और महिला है, महिलाओं को भी इसमें हालांकि शामिल किया गया है, ठीक है ना, ये माफ़ करना 45 है, ठीक है ना। पैंतालीस से 60 की जो ऐसा नहीं कि पुरुष पुरुष भी है, महिलाओं को भी इन्होंने इंक्लूड कर रखा है इसमें। हाँ, एक लाख अस्सी हज़ार से कम वार्षिक आय वालों को भी पेंशन का लाभ दिया जाएगा सत्ताईस सौ पचास रुपये का। 60 के बाद में तो वैसे इनके आपको पता ही है बुढ़ापा पेंशन बन ही जानी है, ठीक है। तो इक्वल पेंशन कर दी, बुढ़ापा विकलांग ये सब कुछ आपको इक्वली सत्ताईस सौ पचास रुपये ही याद रखना है। तो ये पॉइंट आप लोगों को याद रख लेना है, ठीक है ना। इसके बाद में आगे जाते हैं हम लोग। अगला सवाल है कि हरियाणा के किस यूनिवर्सिटी में हाल ही में मेडिकल कॉलेज खोलने की घोषणा हुई है? तो मेडिकल कॉलेज खोलने की घोषणा अभी हाल ही में हुई है जीजेयू यूनिवर्सिटी के अंदर। मेडिकल हब के रूप में हरियाणा की पहचान, हरियाणा के हिसार जिले की पहचान होगी आने वाले समय में। हिसार के अंदर जीजेयू यूनिवर्सिटी है और इसके अंदर चिकित्सा सेवाओं से संबंधित कोर्सों को लेकर दायरा बढ़ाया जाएगा। मेडिकल कॉलेज स्थापित करने की प्रक्रिया को अंतिम रूप दिया जा रहा है। फिलहाल के लिए तीस एकड़ जमीन के अंदर ये बनेगा आपका। हिसार पहले से उत्तर भारत में एक मेडिकल हब के रूप में सेटअप है और इस यूनिवर्सिटी में मेडिकल कॉलेज बनाए जाने से मेडिकल हब के रूप में हिसार की पहचान और अच्छी बढ़ जाएगी। इस यूनिवर्सिटी के वीसी का नाम प्रोफेसर नरसीराम बिश्नोई है, याद रखना है आपको, ठीक है। तो और इस यूनिवर्सिटी की स्थापना कब हुई थी? इसकी स्थापना हुई थी 20 अक्टूबर को उन्नीस सौ पचानवे को जो है ना इसकी स्थापना हुई थी। चौधरी भजन लाल जी के द्वारा इस यूनिवर्सिटी की स्थापना की गई थी, याद रखना आप लोग। ये इस यूनिवर्सिटी का गेट नंबर तीन है, ठीक है, ऑन रोड हाईवे पे ही पड़ता है। पर इस यूनिवर्सिटी को नैक के द्वारा ए प्लस ग्रेड भी दिया गया है, तो वो पॉइंट भी आपसे पूछा जा सकता है, ठीक है। ये हिसार के अंदर है। तो एक बात मुझे हिसार से याद याद आ रही है कि हरियाणा के अंदर सबसे ज़्यादा पंचायत समिति समिति जो है ना इसकी सीटें कहाँ पे है? सबसे ज़्यादा हरियाणा के अंदर जो है ना वो पंचायत समिति की सीटें हैं वो कहाँ पे है? वो हिसार के अंदर ही है, दो सौ बाईस पंचायत समिति की सीटें हैं। अच्छा सर, सबसे कम कहाँ पे होगी? तो अभी एक जिला हमने पढ़ा था ना पंचकुला, पंचकुला के अंदर हरियाणा में सबसे कम जो है ना पंचायत समिति की सीटें हैं, केवल बयालीस है, ये भी याद करना है आपको। और सबसे ज़्यादा जिला परिषद जो है ना वो भी हिसार के अंदर है, तीस जिला परिषद है हिसार के अंदर, सबसे ज़्यादा जिला परिषद है। सबसे कम जिला परिषद एक्चुअली आपका पंचकुला और फरीदाबाद दोनों ही हैं, जिनमें दो दस दस सीटें ही है आपके यहाँ पे, ठीक है। तो ये पॉइंट आप लोगों को सारे के सारे याद रखने हैं। आ, हो सकता है एग्जाम में आपसे कोई ना कोई सवाल पूछ लिया जाए इनमें से। हिसार के अंदर एक यूनिवर्सिटी।
एच और लुआस है, इनके बारे में भी आपसे सवाल पूछा जा सकता है। चलो सर, इसी के साथ में एक बात और बतानी है आपको कि फल उत्सव में 250 किस्म के आमों का भी हाल ही में प्रदर्शन किया गया है। इजराइल एम्बेसी से कृषि अधिकारी येयर यशल ये भी यहाँ पे आए थे मुख्य अतिथि के रूप में। यहाँ पे एक सांसद नायब सिंह सैनी भी शामिल थे। इस बार ये कौन से नंबर का फल उत्सव हो रहा है? ये छठे नंबर का फल उत्सव हो रहा है। इजराइल परियोजना के इजराइल एम्बेसी से कृषि अधिकारी येयर यशल के साथ में यहाँ पे बहुत सारे और भी सदस्य आए थे, उनके साथ में ये पूरी जो है ना इनकी आमों की प्रदर्शनी वगैरह दिखाई गई थी, ठीक है। और ये कहाँ पे चल रही है एक्चुअली प्रतियोगिता? ये उप उष्ण कटिबंधीय फल केंद्र लाडवा के अंदर उद्यान विभाग हरियाणा की तरफ से छठा फल उत्सव 2023 का आयोजन किया गया है, ठीक है। चलो सर, इसी के साथ ये सेशन होता है समाप्त। आपके लिए क्वेश्चन छोड़ के जा रहा हूँ कि हाल ही में मुगलपुरा स्थित प्राचीन टीले को हरियाणा सरकार ने गजट नोटिफिकेशन कर संरक्षित कर दिया है। ये गांव हरियाणा के कौन से जिले का है, बताइए विस्तार से आप लोग इस टीले के बारे में, क्वेश्चन के बारे में। हंसते रहना, मुस्कुराते रहना और अपना ख्याल जरूर रखना आप लोग प्यारे बच्चों। और Star IQ application download नहीं किया तो करना। टेलीग्राम चैनल मेरा Star IQ Education है और Star IQ Education के नाम से ही इंस्टाग्राम पे भी आप लोग फॉलो कर सकते हैं। शुक्रिया।